नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, मैं माफ़ी चाहता हूं, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा लेट हो चुकी है, लेकिन ऐसे ही मैं आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। दरअसल आपको पता होगा कि पिछले पाँच सालों से भारत की एक हथियार के बारे में बहुत ज़्यादा खबरें आई हैं, लगातार रूमर्स आते रहे हैं, लेकिन कभी भी ना तो हमने इसे देखा है और ना ही कभी किसी ऑफिशियल, भारतीय ऑफिशियल की तरफ से इसके बारे में कुछ खास सुना है और ना ही हमें इसके कोई स्पेसिफिकेशन के बारे में आज तक पता चल पाया है। लेकिन एक बात जो सभी को पता थी कि अगर ये बन गया तो पूरे एशिया में सबसे बेहतरीन ये हथियार होने वाला है। चीनियों के पास तो इसकी टक्कर का कुछ भी नहीं होगा और चीन को भी हम इसी के दम पर पछाड़ेंगे। इसका नाम था Ghatak ucav या फिर हम इसे ओरा के नाम से भी जानते हैं। अब इस पर एक बहुत ही ज़्यादा बड़ी खबर आ चुकी है, इसकी उड़ान को लेकर, इसकी टेस्ट फ्लाइट को लेकर। और आप सभी को जानकर बहुत खुशी होगी कि भारत इसी साल सन 2021 के शुरुआती दो से तीन महीनों के अंदर ही इसके बड़े टेस्ट करने जा रहा है। इसकी पहली उड़ान होने जा रही है। आपको पता होगा कि अब से तीन से चार महीने भी पहले मैंने एक खबर दी थी जिसमें एक इसके प्रोटोटाइप को उड़ाया था भारतीय छात्रों ने। अब उसके एक बड़े साइज फुल स्केल मॉडल को बताया जा रहा है कि इसमें उड़ाया जाएगा। और इतना ही नहीं, जो सबसे मेन फीचर होता है किसी भी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट का वो होता है उसका इंटरनल बे। देखिए, अगर आपको लड़ाकू विमान को या किसी भी ड्रोन को स्टेल्थ बनाना है तो आप उसमें बाहरी तरफ लटका कर मिसाइलें और हथियार नहीं ले जा सकते। क्यों? क्योंकि फिर ये स्टेल्थ नहीं रह जाएगा। पहली बात तो इसका जो रडार क्रॉस सेक्शन है वो इतना ज़्यादा हो जाएगा कि दूर से ही कोई छोटा मोटा डिफेंस सिस्टम भी आसानी से डिटेक्ट कर लेगा। दूसरी बात, 90 डिग्री के कोण बहुत ज़्यादा बन जाएंगे जो आसानी से रडार को रिफ्लेक्ट कर देंगे उसकी रेज को, जिससे कि आसानी से पकड़ में आ जाएगा। तो इसलिए इसमें इंटरनल बे होता है, अंदर की तरफ इसमें सब हथियार तैनात रहते हैं और इसे ही कहा जाता है इंटरनल बे। और स्क्रीन पर आप एक एग्जाम्पल भी देख सकते हैं कि क्या होता है इंटरनल बे। तो ये भी होगा, इसका भी टेस्ट किया जाएगा। इसके अलावा इसमें रडार अब्जॉर्बिंग मटेरियल भी लगाए जाने हैं। जी हाँ, यानी कि फुल स्केल मॉडल होगा, पूरी तरीके से इसकी टेक्नोलॉजी को टेस्ट किया जाएगा। और इसीलिए जो ये Swift परीक्षण होने वाला है, जी हाँ, क्योंकि जो ये शुरुआती व्हीकल है जिसमें एमका की सारी टेक्नोलॉजी को लगाकर टेस्ट किया जाएगा, इसे Swift ही कहा जा रहा है, तो इसका परीक्षण अपने आप में बहुत खास है। और भारत अगर इसे कर लेता है पूरा तो बताया जा रहा है कि सन 2024 तक, यानी अगले तीन सालों के अंदर इसे बना लिया जाएगा और 2024-25 तक इसे सेना में भी शामिल करने की बात चल रही है। और बताया जा रहा है कि ये पूरे एशिया का सबसे स्टेल्थ हथियार हो सकता है, क्योंकि चीन ने जो स्टेल्थ बनाया है वो प्रॉपर स्टेल्थ है ही नहीं। जी हाँ, जो उन्होंने जे ट्वेंटी बनाया, बहुत सारे फ्लॉज हैं उसके डिज़ाइन में। ऐसे में अगर भारत एक प्रॉपर स्टेल्थ बनाने में कामयाब हो जाता है तो पूरे एशिया का ये सबसे ज़बरदस्त और सबसे घातक स्टेल्थ यूएवी होने वाला है। आपका क्या मानना है इस पर कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching video.